नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक एफएमसीजी सेक्टर के बारे में। तो एफएमसीजी सेक्टर में बहुत टाइप के कंपनीज अलग-अलग होते हैं। तो यहाँ पे जो जो कंपनी है, यहाँ पे जो कंपनी के बारे में बात करूँगा वो एक्चुअली पर्सनल केयर के ऊपर है। मतलब पर्सनल केयर के ऊपर जितने सारे एफएमसीजी प्रोडक्ट है उसी के ऊपर इस कंपनी के रैंकिंग है। तो इसके ऊपर बात करूंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको सारे डिटेल्स क्लियर हो जाएगा। और आज के दिन इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट भी आ चुके हैं, उसके बारे में भी बात करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको daily basis stock market information and update चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आपको लेके आया हूँ। कंपनी का नाम आप देख सकते हैं कोलपाल। कोलपाल मतलब कोलगेट। कोलगेट यहाँ पे देखिए पाल्मो लाइफ जो है, तो कोलगेट का जो है एक्चुअली जो आप घर में शायद यूज़ करते भी हैं ना भी करते हैं, और भी अलग सारे प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं। तो कोलगेट जो है, कोलगेट का ही कोलपाल का ही प्रोडक्ट है कोलगेट। तो कोलगेट एक्चुअली देखा जाए इंडियन मार्केट में नहीं, यूएस मार्केट में भी इसका लिस्टिंग है। तो यहाँ पे कंपनी किस तरीके से रिजल्ट किया उसके ऊपर डिपेंड करते हैं कंपनी का फ्यूचर। देखिए हर क्वार्टर का रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं कोई भी कंपनी के फ्यूचर के लिए। देखिए quarter three, quarter two, quarter one and quarter four, इस चारों क्वार्टर का रिजल्ट अगर ठीक ठाक नहीं हुआ तो कंपनी के ऊपर बहुत प्रेशर फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। तो इस क्वार्टर में किस तरीके से रिजल्ट किया उसी के बारे में यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखते जाइए, तभी आपको सारे डिटेल्स क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो चार्ट पैटर्न है, आज के दिन का जो गिरावट है वो करीबन डेढ़ परसेंट तक गिरावट, कोई छोटा मोटा गिरावट है, उतना ज़्यादा गिरावट नहीं। पाँच दिन का चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो आपके सामने करीबन देखा जाए साढ़े तीन परसेंट तक नेगेटिविटी था और एक मंथ में कंपनी अच्छा खासा यहाँ पे गिरावट जारी रखा करीबन साढ़े तीन परसेंट का, और यहाँ पे साढ़े तीन परसेंट से चार परसेंट तक गिरावट देखने को मिला। और सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो एक भयंकर गिरावट देखने को मिलेगा बाईस परसेंट तक। मतलब सिक्स मंथ में बहुत सारे कंपनीज, बहुत सारे एफएमसीजी सेक्टर अच्छा खासा रिटर्न दिया, मगर कोलपाल ने उतना खास रिटर्न यहाँ पे नहीं दिया, करीबन सिक्स परसेंट तक नेगेटिविटी देखने को मिला। तो एक साल की चार्ट पैटर्न आपके सामने ओपन कर दूँ तो एक साल में भी देखिए नाइन परसेंट का डाउनफॉल। पाँच साल की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो कुछ नजरिया अभी आपको चेंजिंग देखने को मिलेगा, कितना फिफ्टी एट परसेंट। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो कितना शानदार आपको परफॉर्मेंस जरूर देखने को मिलेगा, धीरे धीरे करके अप ट्रेंड में जा रहा है। इस टाइप कंपनी में आपको लॉन्ग टर्म निवेशक है तो इस टाइप कंपनी आपको बहुत फायदा देगा। शॉर्ट टर्म निवेशक है तो उसके लिए बहुत आपको पेशेंस होना चाहिए और बहुत सॉरी शॉर्ट टर्म के निवेशक के लिए बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकते हैं, क्योंकि इस तरीके से गिरावट और इस तरीके से उछाल कभी भी आपको देखने को मिलता है। मगर लॉन्ग टर्म निवेशक के लिए इस कंपनी अच्छा खासा है। क्यों बता रहा हूँ वो आपको मैं अभी प्रूफ दिखा दूंगा।
तो सबसे पहले क्वार्टर थ्री का रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। क्वार्टर थ्री पहले रिजल्ट देख लीजिए। तो फर्स्ट कॉलम में क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, यहाँ पे क्वार्टर टू का रिजल्ट और यहाँ पे क्वार्टर थ्री पिछले सालों का रिजल्ट। तो तीनों रिजल्ट आपके सामने है। तो पहले बारी है कंपनी का इनकम। कंपनी के इनकम के बारे में बात करूँ, देखिए one lakh twenty eight thousand five hundred जो पिछले क्वार्टर में था one lakh thirty five thousand eight hundred, जो पिछले सालों में था one lakh twenty four thousand one hundred. देखिए यहाँ पे जो फिगर है वो लाखों में दिया गया है, तो आप लाखों में हो, करोड़ में हो, कुछ भी हो, आप सिर्फ फिगर देखना तभी आपको पता चलेगा कंपनी किस तरीके से काम कर रहा है। तो यहाँ पे जो दिखा जा रहा है, तो जो फिगर है वो लाखों में है जरूर, मगर यहाँ पे जो फिगर देखने को मिला तो पिछले क्वार्टर में अच्छा खासा इनकम हुआ था, मगर पिछले सालों में कम इनकम हुआ था। इसका मतलब क्या है, थोड़ा सा आ, पिछले सालों के कंपैरिजन में नेगेटिव है, सॉरी पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में नेगेटिव है, पिछले सालों के कंपैरिजन में पॉजिटिव है। तो इनकम के एक आ, पहले ही एक मुझे नेगेटिव परसेंटेज देखने को मिला। तो उसके बाद कंपनी के एक्सपेंस के बारे देखिए, एक्सपेंस कितना किया वो भी आपको देखना चाहिए। हाँ, कंपनी 94,500 लाखों का एक्सपेंस किया और पिछले क्वार्टर में कितना था 99,800, मतलब पिछले सालों में पिछले क्वार्टर में अच्छा खासा एक्सपेंस भी किया था। पिछले सालों में क्या था नाइनटीन नाइन्टी थाउजेंड और एट हंड्रेड, मतलब 94 से देखा जाए इसका भी एक्सपेंस उतना ही ठीक ठाक लेवल में था। तो अब बारी है कंपनी टैक्सेस की। कंपनी टोटल टैक्सेस पे किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं, बिफोर टैक्सेस भी आप देख सकते हैं कंपनी का इनकम, मगर टैक्सेस पे करने के बाद कंपनी के हाथ में आया total profit, net profit for the period. तो कितना प्रॉफिट हुआ twenty five thousand three two hundred, पिछले क्वार्टर में कितना था twenty six thousand nine hundred, पिछले सालों में था twenty four thousand eight hundred. इसका मतलब क्या है, पिछले सालों की कंपैरिजन में देखा जाए कंपनी ने प्रॉफिट अच्छा खासा किया, मगर पिछले क्वार्टर के तुलना से कंपनी ने प्रॉफिट कम किया। तो इसीलिए आज के दिन इसका जो डाउनफॉल है, इस डाउनफॉल के जो कारण है, कंपनी का जो एस्टीमेट था वो मिस हो चुके हैं। साथ ही साथ पिछले क्वार्टर की रिजल्ट, क्वार्टर टू का रिजल्ट भी यहाँ पे ब्रेक नहीं कर पाया। मतलब कंपनी रिजल्ट जो हुआ, रिजल्ट तो अच्छा हुआ, मगर देखिए thirty four thousand eight hundred sorry twenty five thousand two hundred का प्रॉफिट क्या कोई छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं है। मात्र देखा जाए हज़ार पाँच सौ पॉइंट का, पाँच सौ मतलब लाखों का यहाँ पे टोटल कम प्रॉफिट हुआ है। तो इसका अंदाजा आप एक बार लगा लीजिए, कंपनी इतना बड़ा है, लार्ज कैप कंपनी है सबसे पहली बात, तो इतना बड़ा कंपनी तो इस तरीके से परफॉर्मेंस अप्स एंड डाउन तो कभी ना कभी चलेगा ही। तो इसीलिए कंपनी ने मुझे लगता है गिरावट हो रहा है और इस गिरावट को आपको मौके के हिसाब से आ, काम करना चाहिए। इस गिरावट में आपको मौका ढूंढना चाहिए। मुझे लगता है बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटी है इस टाइम इस कंपनी के इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि देखिए यहाँ पे कुछ डेटा आपको मैं जरूर दिखाऊंगा। कंपनी का फेस कंपनी का अर्निंग पर शेयर देखिए तो 9.28 पिछले क्वार्टर में था 9.90, पिछले साल में था 9.13। तो एक पैरेलल बेसिस चल रहा है, कभी ये नहीं हुआ कि ज़बरदस्त अप हो गया, कभी ज़बरदस्त डाउन हो गया, फिर से अप फिर से डाउन, इस तरीके से परफॉर्मेंस आपको नहीं देखने को मिलेगा। छोटा मोटा अप डाउनफॉल अपफॉल देखने को जरूर मिल सकता है। तो कंपनी के बारे में से एक ही चीज़ कहूँगा, कंपनी के छोटा मोटा कंपनी है, thirty seven thousand nine hundred crore का मार्केट कैपिटलाइजेशन है और कंपनी का पी रेशियो देखिए 35 है, मतलब इंडस्ट्रीज पी रेशियो से बहुत कम, क्योंकि इसका इंडस्ट्रीज पी रेशियो देखिए 58% है। कंपनी का करंट जो प्राइस है वो 1396 और कंपनी का जो बुक वैल्यू है देखिए सिक्सटीन सिक्सटीन रुपीज़ है। Return of equity and return of capital employed मुझे बहुत बहुत ज़बरदस्त लगा, क्योंकि देखिए 92% एंड 75%, इसका मतलब क्या है, कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा है, ज़बरदस्त। कंपनी के पास जो कर्जा है वो मात्र 95 करोड़ का कर्जा है, क्योंकि कंपनी के हाथ में ही है टोटल इनकम 1035 करोड़ और कंपनी के हाथ में जो कैश है वो 727 करोड़। इस कंपनी को आप डेट फ्री, टोटली डेट फ्री कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि इसका अर्निंग के हिसाब से इसका डेप्थ बहुत कम है, क्योंकि इसका देखिए डेप्थ ऑफ इक्विटी 0.06 है, बहुत कम है। प्रोमोटर के पास 51% होल्डिंग है, सबसे बड़ी बात है। ईपीएस देखिए, अर्निंग पर शेयर देखिए 39 पर रुपीज़, मतलब आप जितने रुपीज़ इन्वेस्ट कर रहे हैं उसमें से आपको 39 रुपीज़ अर्निंग पर शेयर मिल रहा है, मतलब पर शेयर में आपको 39 रुपीज़ अर्निंग हो रहा है। कोई ख़राब अर्निंग नहीं है, छोटा मोटा अर्निंग भी अच्छा खासा अर्निंग दे रहा है कंपनी। तो कंपनी देखिए जिस सेक्टर से काम करते हैं, एफएमसीजी सेक्टर से, मगर इसका पर्सनल केयर डिपार्टमेंट से काम करते हैं, इंडस्ट्रीज से काम करते हैं, तो उसके हिसाब से देखा जाए तो कोलगेट नंबर 3 पोजीशन में है इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से, क्योंकि नंबर 1 हिंदुस्तान यूनिलीवर, क्योंकि इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 5 लाख करोड़ से भी ज़्यादा। P P G H H वो भी देखिए 47,000 करोड़, उसके बाद कोल मतलब कोलपाल है, मतलब कोलगेट है। तो कंपनी का देखिए कभी भी कोई भी क्वार्टर में आपको नेगेटिविटी देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, थोड़ा सा अप्स एंड डाउन चलता रहेंगे, मगर हर क्वार्टर में कंपनी प्रॉफिट करते रहेंगे। तो इस आपको स्टॉक मार्केट में कोई रिस्क ना लेकर काम करना है तो आप F M C F M C G sector में कोलपाल के ऊपर जा सकते हैं। क्योंकि देखिए मैं एक चीज़ आपको जरूर और भी आपको दिखाना चाहता हूँ, वो है यहाँ पे देखिए कंपनी का नेट प्रॉफिट हर साल में, साल भर की नेट प्रॉफिट देखिए कितना शानदार नेट प्रॉफिट। अभी तो 1000 करोड़ क्रॉस कर चुके हैं, वो 2010 में क्या था मात्र 400 करोड़। तो इतना शानदार परफॉर्मेंस, साथ ही साथ आप देख सकते हैं कंपनी का sales growth, profit growth, return of equity सारे के सारे शानदार है। हाँ, थोड़ा सा गिरावट यहाँ पे माहौल है, थोड़ा सा गिरावट का माहौल चल रहा है, तो मुझे लगता है इस तरीके से माहौल ज़्यादा दिन तक नहीं टिकेंगे, क्योंकि कंपनी का एक साल की जो रिटर्न है वो नेगेटिव है, बाकी 3 साल में 4%, 5 साल में 10%, और 10 सालों में 11 परसेंट। तो पॉजिटिविटी है कंपनी के ऊपर, आपको लॉन्ग टर्म निवेश करके रखेंगे तो आपको ही फायदा मिलेगा। और एक बिग अपॉर्चुनिटी इस कंपनी में मिल रहा है, क्योंकि देखिए इसका चार्ट पैटर्न देख लीजिए, इसका चार्ट पैटर्न यहाँ से यहाँ तक गिरावट, मतलब इसका हाई कितना था, इसका हाई था करीबन 1800 और अभी कितना चल रहा है 1000 करीबन मान के चलिए फोर फोर हंड्रेड, मतलब 400 पॉइंट का गिरावट हो चुके हैं। 400 पॉइंट का गिरावट, तो एक लो लेवल में आपको स्टॉक को खरीदारी का मौका मिल रहा है। तो आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं तो इसके लिए आप एक बार इस कंपनी के ऊपर स्टडी करके निवेश जरूर कर सकते हैं। बाकी आपकी मर्जी, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ कंपनी का हर पैरामीटर आपको पॉजिटिविटी लगेगा। और कंपनी के पास जो कर्जा है वो ना के बराबर है, ना के बराबर। कंपनी के पास जो रिजर्व देखिए, धीरे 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 कंपनी 300 करोड़ था 2010 में और अभी 1600 करोड़ बन चुके हैं कंपनी का जो कर्जा, सॉरी कंपनी का जो रिजर्व। और प्रोमोटर के पास देखिए कितना होल्डिंग है, प्रोमोटर के पास 51 पहले भी था अभी भी है। डी एफ आई देखिए 15% होल्ड करके रखा था, अभी 18% हो चुके हैं। डी एस कितना 10% था, अभी 8% है। हाँ, पब्लिक 23% था, अभी 22% है। मतलब सबके पास इस कंपनी का हिस्सेदारी है। हाँ, गवर्नमेंट के पास भी है इसका हिस्सेदारी। तो एक, एक बात जरूर कहूँगा, कंपनी में गिरावट के टाइम में इस टाइप कंपनी में आपको फ़ायदा मिला है, मतलब मौका मिला है, जरूर इसमें निवेश करिए, क्योंकि इस, इस मौके को मत गवाइए। इस तरीके से मौका आपको दोबारा नहीं भी मिल सकता, क्योंकि आप कहेंगे सर और भी गिरने दीजिए उसके बाद माल उठा लूँगा, तो आप कभी भी माल उठा नहीं पाएंगे। आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं तो इसके लिए मैं इस यही बात कहूँगा, आपको रिस्क ना लेकर काम करना है, रिस्क छोटा मोटा रिस्क लेकर काम करना है तो कोलपाल के ऊपर जा सकते हैं, मतलब कोलगेट कंपनी के ऊपर जा सकते हैं। बाकी आप सारे एनालिसिस करिए, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट स्टॉक लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।